भारत और पाकिस्तान के रिश्तों के हालात किसी से छुपे नहीं हैं। बावजूद इसके दोनों देशों के बीच के अमन पसंद लोग कई अवधारणाओं को गलत भी साबित करते हैं। फिलहाल मामला खेल गतिविधि से जुड़ा है, जिसने भारत और पाकिस्तान के बीच के संबंध में नया अध्याय जोड़ा है। दरअसल हाल ही में पाकिस्तान में बेसबॉल स्पर्धा आयोजित की गई, जिसमें भारतीय टीम भी शामिल हुई। खास बात यह रही कि पाकिस्तान में भारतीय टीम को खास अटेंशन मिली और वहां के खिलाड़ियों सहित आम लोगों ने भारतीय टीम के खिलाड़ियों की यादगार मेहमान नवाजी भी की। Indore के अंकित जोशी भी भारतीय टीम के साथ पाकिस्तान गए थे। Digiana News ने पाकिस्तान से लौट कर आए अंकित जोशी से खास बातचीत कर उनके वहां के अनुभव के बारे में जाना।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Digiana News और मैं हूं अभिषेक मिश्रा और बात करते हैं भारत और पाकिस्तान के रिश्तों पर। दरअसल इन दोनों देशों के बीच के जो रिश्ते हैं और वो कितने खट्टे हैं ये किसी से छुपा हुआ नहीं है और इसका सीधा सीधा असर कहीं ना कहीं खेल गतिविधियों पर भी पड़ता है। लेकिन कुछ ऐसे खेल हैं जिसमें कई खिलाड़ी हिंदुस्तान से पाकिस्तान जाकर मुकाबले खेलते हैं और कई ऐसे खेल हैं जिसमें पाकिस्तान के खिलाड़ी भारत आकर भी मुकाबले खेलते हैं। पिछले दिनों ऐसी टीम थी बेसबॉल की जो पाकिस्तान गई और वहाँ इन खिलाड़ियों का क्या अनुभव रहा, पाकिस्तान के खिलाड़ियों ने कैसा बर्ताव किया, वहाँ के दर्शकों का भारतीय टीम के प्रति क्या रुझान था, वो हम बात करते हैं एक खास खिलाड़ी से जो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। हमारे साथ अंकित जोशी मौजूद हैं जो बेसबॉल के खिलाड़ी हैं और पिछले दिनों पाकिस्तान पाकिस्तान एक कॉम्पिटिशन खेल कर आए हैं। अंकित जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। अंकित जी, पहले तो बताएं किस तरह की कंपटीशन थी और पाकिस्तान जाने का कैसे तय हुआ?
जो हमारी कंपटीशन थी वो fifteenth West Asian baseball championship थी और वहाँ पर जो ये जो टूर्नामेंट था ये एशियन के लिए क्वालिफाई था, एशियन चैम्पियनशिप के लिए क्वालिफाई था, जिसके लिए हमारी सीनियर नेशनल चैम्पियनशिप हुई थी जलंधर पंजाब में सितंबर में।
हम्म। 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 हम्म।
वहाँ से जो है हमारा पूरा टीम का स्क्वाड सिलेक्ट हुआ था तीस लोगों का, उसमें से हम उन्नीस का चयन हुआ।
जी।
चंडीगढ़ में कैंप लगा हमारा पहले एक महीने का और वहाँ से हमारी टीम चयन हुई।
हम्म। हम्म।
फिर वहाँ से हम आगे पाकिस्तान के लिए गए, इस्लामाबाद।
लेकिन पाकिस्तान में जाना भी इतना आसान नहीं है क्योंकि दोनों देशों के बीच सीमाओं का जो विवाद है, तो वहाँ पर किस तरह से आप लोगों को अनुमति मिली, क्या उसके लिए थोड़ा परेशान होना पड़ा, वो क्या स्थिति रही?
हाँ, थोड़ा सा परेशान ज़रूर होना पड़ा हमें आ, क्योंकि आ, कुछ सिक्योरिटी रीजंस थे वहाँ पर।
हम्म।
इमिग्रेशन डिपार्टमेंट में हमें रोका गया था, बॉर्डर पर भी जो है हमारी सब कुछ चेकिंग हुई, सारे डॉक्यूमेंट्स हमारे देखे गए, वीज़ा अप्रूव हुआ, किस डेट पर हुआ, किस प्रोसेस के साथ हुआ, वहाँ का लेटर देखा गया, हमारे खेल मंत्रालय का लेटर देखा गया, उसके बाद हमको बॉर्डर से अनुमति मिली।
ये सब टाइमिंग में हो पाया कि कुछ देर सवेर हुई इसमें?
हाँ, थोड़ा सा हमारा एक दिन लेट हुआ है वहाँ पर। एक दिन हमारा जो छब्बीस जनवरी वाले दिन पूरा हमारा टूटा, हमें वहाँ पर रिपोर्ट करना था छब्बीस पर, तो हम सत्ताईस पर रिपोर्ट कर पाए।
और अंकित जी, एक सबसे बड़ा सवाल ये कि जब आप वहाँ पर जाने की तैयारी कर रहे थे तब एक मन में क्या था और वहाँ पहुँचने के बाद में क्या पूरी स्थिति रही, वहाँ के पास पाकिस्तान के खिलाड़ियों का भारतीय टीम के प्रति क्या एक पूरा रुझान रहा, दर्शकों का क्या रिस्पांस रहा और आप लोग जो सोच कर गए थे वहाँ पहुँचने के बाद उसमें कितना अंतर दिखाई दिया?
जो हम सोच कर गए थे उसका तो पूरा विपरीत हुआ है।
हम्म, क्या सोच कर गए थे आप?
जैसे जैसे अगर मैं बोलूँ आपको, जाने के पहले एक जो आज तक सुनते आ रहे बचपन से, वो एक मन में खुटका था कि पाकिस्तान पाकिस्तान, पर जैसे ही बॉर्डर क्रॉस करी, इमिग्रेशन डिपार्टमेंट में गए, पूरा हमारा सब कुछ चेंज हो गया वहाँ का माहौल।
हाँ। हम्म।
इमिग्रेशन डिपार्टमेंट से लेकर जब रिटर्न हम बॉर्डर क्रॉस करें तब तक का सफ़र पूरा खूबसूरत था।
हम्म।
वहाँ के लोगों का व्यवहार अगर मैं आपसे बात करूँ तो मैं आपको शब्दों में नहीं बता सकता हूँ।
हम्म।
इस प्रकार से उन्होंने हमारा एक हार्टली वेलकम किया।
हम्म।
वहाँ के जो हमारे वॉलंटियर्स थे वहाँ के साथ में, उनका जो व्यवहार था, बर्ताव था, इवन वहाँ पर जो हमारे लिए जितना भी फूड वाला स्टाफ था, मैं अपनी खुद की बात करूँ, मैं शुद्ध शाकाहारी हूँ, तो उन लोगों ने जो मेरे लिए पूरी व्यवस्था की वो भी सराहनीय थी, बिल्कुल सोच से परे थी।
हम्म। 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 अच्छा। हम्म। और व्यवहार आचरण जब आप लोग मैच खेलते थे तो कई दर्शक भी मौजूद होंगे और जो सामने वाली टीम थी उनका भी क्या एक पूरा आप लोगों के प्रति नज़रिया रहा?
वहाँ पर जाने, वहाँ इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका, फ़लस्तीन, नेपाल, बांग्लादेश, अफ़गानिस्तान सभी टीमें थी, पर जो इंडिया को प्यार मिला, मैच हो, मैच के दौरान हो, हमारे अलावा वहाँ के दर्शक इंडिया इंडिया के भी, पाकिस्तान जितने सपोर्टर इंडिया के थे वहाँ पर, कुछ भी नहीं हुआ।
हम्म। मतलब कोई हुटिंग वगैरह जैसा कुछ नहीं?
इवन हमारा राष्ट्रगान भी वहाँ पर हुआ, तिरंगा लहराया, सब कुछ हुआ, मैच जीते हारे वो सब एक अलग पार्ट था, पर वहाँ के लोगों का जो हमारे प्रति व्यवहार था वो बहुत ही बढ़िया था। और ऐसा हुटिंग वगैरह का कोई चक्कर नहीं था वहाँ पर। पूरी टीम को सपोर्ट किया, गेम के टाइम गेम चला और जैसा हम आज तक देखते आ रहे हैं वैसा कुछ नहीं था। बहुत प्यार से मैच हुआ। बस एक मैच में जो गर्मा गर्मी होती है वो अपनी जगह था खेल के प्रति, बिल्कुल, बाकी उसके बाद बिल्कुल साथ में मिलना, उठना, रहना, वो सब बढ़िया रहा।
हाँ, वो एक वो खेल भावना का एक। क्या सिक्योरिटी रीज़न के कारण आप लोग मूवमेंट कर पाए या नहीं कर पाए, और क्या मूवमेंट करने की अगर वहाँ आज़ादी थी तो जब आप लोग भारतीय टीम का ट्रैक सूट पहनकर आसपास घूमे होंगे तो तमाम ऐसे अपरिचित चेहरे भी होंगे, उन लोगों का आपके प्रति जब उन्होंने इंडिया के ट्रैक सूट देखे होंगे उनका क्या एक पूरा आप लोगों के प्रति एक नज़रिया रहा, चर्चा का क्या दौर रहा?
सिक्योरिटी रीजंस की बात करूँ तो वहाँ पर हमारे लिए पूरी आर्मी और पुलिस फोर्स अवेलेबल थी।
हम्म।
अगर हमें ग्राउंड तक भी जाना है, बहुत नियर बाय था हमारे स्टे से वहाँ पर ग्राउंड का डिस्टेंस, तब भी अगर हम प्रैक्टिस के लिए जा रहे हैं तो वहाँ पर उनके पूरे जवान तैनात रहते थे पूरे समय।
हम्म।
जब भी हमारी प्रैक्टिस होती थी वहाँ किसी को अलाउ नहीं किया जाता था।
हम्म।
इवन हमारा मैचेस होते थे, मैचेस के टाइम का जो पूरा स्केड्यूल रहता था वहाँ पर भी पूरे उनके जवान तैनात रहते थे।
हम्म।
हमारी जो बस थी उस बस के आगे और पीछे दोनों तरफ पुलिस की गाड़ी रहती थी।
हम्म।
और इस प्रकार से सिक्योरिटी रीजंस हमारा पूरा प्रॉपर था। बाहर भी अगर हमें कहीं जाना है तो पुलिस की गाड़ी और जवान हमारे साथ जाते थे और ट्रैक सूट वगैरह पहनकर ही हम बाहर निकलते थे।
हम्म।
इवन जब हम वहाँ बाहर निकले और वहाँ के लोगों ने जब हमारा ट्रैक सूट पे देखा इंडिया, तो उनके प्रति जो व्यवहार था वो अनएक्सपेक्टेड था, वो हमने सोचा नहीं था।
हम्म। हम्म।
इवन हम एक मॉल में हमें एक दिन ले, ले जाया गया था, वहाँ पर बहुत बड़ा इस्लामाबाद क्योंकि कैपिटल है वहाँ की, तो बहुत अच्छे से वेल डेवलप्ड है पूरी तरह से। तो वहाँ पर हमें मॉल में लेकर लेकर गए। उस दिन हमारा मतलब पूरा स्केड्यूल ऑफ था खेलने का, बारिश वगैरह हुई थी तो उस दिन पूरा घूमने का दिन था।
हम्म।
तो वो हमें मॉल में लेकर गए, हम मॉल घूमे बढ़िया आराम से। मॉल के अंदर भी जो मतलब बहुत सारे लोग थे, दुकानदार थे वहाँ के सारे, उन्होंने हमारे ट्रैक सूट वगैरह देखा। और जो जैसे ही मतलब मैं मैं था, हमारे साथ दो तीन टीममेट और थे, हम दुकान पर गए, उन्होंने देखा इंडिया लिखा, उन्होंने बोला आप हिंदुस्तान से हो? मैंने कहा हाँ जी बिल्कुल मैं हिंदुस्तान से हूँ। फिर उन्होंने थोड़ी चर्चा की कि हमें आना बहुत पसंद है हिंदुस्तान पर, हम आ नहीं पाते हैं, आप आए तो हमें यहाँ बहुत अच्छा लगा, आपका स्वागत है वगैरह वगैरह। बहुत देर तक हमने उनसे बात की सारी चर्चाओं पर।
हम्म।
फिर आखिरी में उन्होंने मुझे शॉल गिफ्ट की। मैंने उसका पेमेंट देना चाहा, पे करना चाहा, पर वो नहीं माने और उन्होंने मुझे शॉल गिफ्ट की कि ये हमारी तरफ से, ये आप हमारे मेहमान हैं और आप हमारे देश में आए हैं, हम भी आपके देश में आना चाहते हैं, पर ये हमारी तरफ से गिफ्ट है।
हम्म। क्या बोल कर दिया आपको शो? तो जब अ, क्या अब आपको पूरा एक मैसेज मिला कि कई जो जानकारियाँ हमें पता लगती दोनों देश के रिश्तों के बीच की, लेकिन क्या आपको लगा कि नहीं वहाँ के लोग भी अमन पसंद लोग हैं और जो कई जानकारियाँ चलती है उससे एक अलग हालात भी देखने को मिले?
जो जानकारियाँ चलती है उससे बिल्कुल विपरीत हालात मिले। सच बताऊँ, हमने भी इतना एक्सपेक्ट नहीं किया था कि ऐसा माहौल होगा, पर इमिग्रेशन डिपार्टमेंट से जो वहाँ के अधिकारियों का व्यवहार था, वहाँ से जो हमारा स्टार्टिंग हुआ पूरा बस में आना, इवन जो हमारे लिए बसेस वगैरह ऑर्गेनाइज थी, उनके जो ड्राइवर कंडक्टर्स वगैरह थे, उनका भी व्यवहार इतना अच्छा था, खासकर इंडिया के प्रति।
हम्म।
इंडिया के प्रति एक अलग ही व्यवहार था, बहुत लगाव था।
हम्म।
जब वहाँ पर लाइव चला हमारा मैचेस, वहाँ के लोगों को पता पड़ा तो वो लोगों ने भी वहाँ पर आके एंटरटेन किया हमें पूरी तरह से, मतलब एक अलग ही फील था वहाँ पर इंडिया का।
ओके, ओके। अभी आप बेसबॉल में कब से खेल रहे हैं और किस स्तर पर आप खेल रहे हैं और अभी कितनी कॉम्पिटिशन आप खेल चुके हैं, कितने देशों का भ्रमण कर चुके हैं?
2010 में पहली बार मैंने बेसबॉल खेलना स्टार्ट किया था।
हम्म।
उसके बाद कई राष्ट्रीय प्रतियोगिता, राज्य स्तरीय प्रतियोगिता, कॉलेज यूनिवर्सिटी टूर्नामेंट्स खेले।
हम्म।
उसके बाद पहली बार 2019 में मेरा अंतर्राष्ट्रीय कैंप के लिए चयन हुआ था। वहाँ पर कोलंबो श्रीलंका में 2019 में आयोजित था।
हम्म।
2019 कोलंबो में श्रीलंका में यही टूर्नामेंट वेस्ट एशिया का आयोजित था, वहाँ पहली बार खेला था।
हम्म। हम्म।
और अभी सेकेंड टाइम इस्लामाबाद पाकिस्तान में खेला।
और पूरे टूर्नामेंट का क्या रहा, पूरे नतीजे कैसे रहे, कौन सी टीम आपको भी बेहतर लगी, इंडिया टीम का क्या परफॉर्मेंस?
आ, इंडिया टीम आ, का परफॉर्मेंस वहाँ पर फिफ्थ रैंक रही पूरे वेस्ट एशियन चैंपियनशिप में।
हम्म।
फर्स्ट पोजीशन वहाँ पर पाकिस्तान की आई, सेकंड पोजीशन वहाँ पर फलस्तीन की आई और थर्ड श्रीलंका की।
पूरे टूर्नामेंट में सभी टीमों में से देखा जाए तो फलस्तीन टीम पहली बार पार्टिसिपेट करी थी, जिसका प्रदर्शन बहुत ही बढ़िया था और इंडिया टीम का प्रदर्शन भी बहुत बढ़िया था।
हम्म। हम्म।
कुछ प्लेयर्स हमारे एंड टाइम पर जा नहीं पाए थे और एक दिन हम वहाँ पर देरी से पहुँचे, उस कारण हमारा एक मैच छूटा, उससे हम मतलब पुल लूज़र हुए और फिर हमारा वहाँ पर जो है कि मैचेस हमको लीव करना पड़े। एक मैच लीव करने से हमारा पूल लूज़र हो, हो गए हम, तो हम वहाँ से बाहर हो गए।
क्या पाकिस्तान की टीम भी भारत आती रहती है या आने वाले समय में कोई ऐसी कंपटीशन है जिसके लिए पाकिस्तान की टीम भी अब भारत का दौरा कर सकती है?
पाकिस्तान टीम अभी तक बेसबॉल का जहाँ तक मुझे पता है अभी तक नहीं आई है इंडिया में खेलने, पर अभी हम लोगों ने जो है वहाँ पर एक सीरीज़ का आगाज़ किया है। वहाँ पर उनको बता कर आए हम लोग कि मई में इंडिया पाकिस्तान थ्री मैचों की सीरीज़ होगी, तो हम लोग वहाँ पर आमंत्रित करके आए हैं और हमारे जो फेडरेशन के कोचेज़ है, फेडरेशन के जो हमारे जो सेक्रेटरी सर है, उन लोगों के पूरे प्रयास हैं यहाँ पर टूर्नामेंट कराने के लिए।
हम्म।
ऊपर खेल मंत्रालय और जो भी विदेश मंत्रालय जहाँ से जो प्रोसेस होता है उसका पूरा फॉलोअप चल रहा है।
कब होने वाली है ये टूर्नामेंट और कहाँ पर होने वाला है, स्थान वगैरह क्या?
अभी मोस्ट प्रोबेबली जो तय हुआ है वो पंजाब में होगा, अमृतसर में, क्योंकि वो बॉर्डर से भी पास है, उनको भी आसानी रहेगा और वहाँ पर सारी सुविधाएं हैं व्यवस्थित तरीके से, जिससे उनका खेलने का हो पूरा हो पाएगा। मई फर्स्ट वीक में जो है वहाँ पर मई फर्स्ट या सेकेंड वीक में टूर्नामेंट चलेगा।
एक खेल एक ऐसी चीज़ है जो कहीं ना कहीं रिश्तों को भी प्रगाढ़ करती है। क्या मैसेज देना चाहेंगे? अंतिम सवाल आपसे, इस पूरा जो सीनेरियो आप देख कर आए हैं पाकिस्तान में भी पूरे टूर्नामेंट को लेकर, एक क्या मैसेज देना चाहेंगे लोगों को?
मैसेज एक यही जाएगा कि वहाँ पर हम जिस प्रकार से हमको भाईचारा मिला है वो हमेशा बने रहे।
हम्म।
हमारे उनसे यही वादे थे कि आप भी आइए, आपका स्वागत है, वेलकम है, और ये प्यार हमेशा बना रहे,
ये प्यार बना रहा है।
बना रहे, बिल्कुल बना रहे।
तो ये हैं बेसबॉल के राष्ट्रीय खिलाड़ी अंकित जोशी, जो हाल ही में पाकिस्तान में बेसबॉल की जो एक टूर्नामेंट हुई थी उसमें पार्टिसिपेट कर कर आए हैं और जैसा इन्होंने अपने खुद के मुताबिक इन्होंने बताया है कि किस तरह से वहाँ पर पूरा एक बेहतरीन तरीके से वेलकम किया गया और जब ये यहाँ से गए थे तब तमाम सवाल दिमाग में थे, लेकिन वहाँ जाने के बाद कई ऐसी बातें क्लियर हुई है जो जहन में इनके चलती आई है। तो कुल मिलाकर खेलों के माध्यम से दोनों देशों के बीच के जो संबंध हैं वो यहाँ पर मजबूत होते हुए दिखाई दे रहे हैं और उन खिलाड़ियों की जो पाकिस्तान होकर आए हैं इनकी बात मानी जाए तो वहाँ के लोगों ने भी खूब प्रेम दिया है और ख़ास तौर पर भारतीय टीम के प्रति सभी का नज़रिया भी बहुत बेहतर रहा है। फिलहाल हमारी इस पेशकश में इतना ही। Digiana News पर खबरों का सिलसिला जारी है। मुझे और मेरे कैमरा पर्सन नीलेश करोसिया को इजाज़त दीजिए और बने रहिए Digiana News के साथ। नमस्कार।